नमस्कार किसान साथियों, स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल Kisan Express में। किसान साथियों, आज की वीडियो में बात करेंगे गेहूं के एक बहुत ही पॉपुलर खरपतवार नाशक सिजेंटा कंपनी के एक्सिल के बारे में। आज की वीडियो में आपको बताएंगे इसका उपयोग करते समय आपको कौन-कौन सी सावधानी उपयोग करनी चाहिए। साथ ही साथ आज की वीडियो में आपको बताएंगे इसके साथ आप कौन-कौन से जो अन्य खरपतवार नाशक है उसका उपयोग कर सकते हैं। तो इस वीडियो को आप अंत तक देखें। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना नहीं भूलें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। किसान साथियों, सबसे पहला प्रश्न ये उठता है कि खरपतवार किसे कहते हैं। जब भी हम अपने खेत के अंदर कोई भी फसल या सब्जी लगाते हैं उसके साथ साथ कुछ अनावश्यक घास फूस उग जाते हैं जिन्हें हम खरपतवार कहते हैं। ये जो खरपतवार है निश्चित तौर पर हमारे प्रोडक्शन को प्रभावित करते हैं और हमारा कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है उसको इंक्रीज करते हैं। जब भी हम अपने खेत के अंदर कोई भी न्यूट्रिशन, न्यूट्रिएंट डालते हैं तो हमारी फसल के और सब्जी के साथ साथ जो खरपतवार है उसे ग्रहण कर लेते हैं और वो जो न्यूट्रिएंट है हमारी फसल और सब्जियों को पूरा नहीं मिल पाता और उनकी ग्रोथ कम रह जाती है और जो हमारा प्रोडक्शन है वो इससे काफ़ी प्रभावित होता है। इसलिए समय रहते इस प्रकार के जो खरपतवार है उनका नियंत्रण करना, निदान करना बहुत ही आवश्यक है। किसान साथियों, अगर स्पेशली बात की जाए गेहूं के अंदर तो गेहूं के अंदर बहुत सी प्रकार के जो खरपतवार उग जाते हैं जिनके अंदर मंडूसी सबसे प्रमुख है। उसके बाद जो चौड़ी पत्ती वाले खरपतवार है जिसके अंदर बेल, बथुआ, कंडाई, चुड़ाई, पालक, मेथा, जंगली जई, भांग और सरसों ये उग जाते हैं और हमारे जो गेहूं के प्रोडक्शन है उसको प्रभावित करते हैं और हमारे जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है उसको बढ़ा देते हैं। किसान साथियों, इस प्रकार के जो खरपतवार है उसके नियंत्रण और विनाश के लिए हम सिजेंटा कंपनी के एक्सिल का उपयोग करते हैं। किसान साथियों, सबसे पहले बात करते हैं इसके अंदर कौन सा टेक्निकल पाया जाता है। इसके अंदर पिनोक्साडाइन नाम का टेक्निकल पाया जाता है 5.1% इसी फॉर्म के अंदर। किसान साथियों, ये निश्चित तौर पर अगर आप अपने खेत के अंदर एक्सिल का उपयोग करते हो तो जो आपकी मंडूसी है उससे आप छुटकारा पा सकते हो। लेकिन एक लंबे समय तक कई वर्षों से लगातार उपयोग करने के बाद इसके रिजल्ट है वो कम आने शुरू हो गए हैं। सबसे पहले बात करते हैं इसके रिजल्ट कम क्यों आ रहे हैं, उसका कारण क्या है। किसान साथियों, मान लीजिए आपके खेत के अंदर ये कुछ मंडूसी के पौधे हैं, इसके ऊपर आप एक्सिल का उपयोग करते हो। अगर ये दो पौधे एक्सिल के उपयोग करने से मर गए और ये पौधा बच गया तो जो इसके बीज तैयार होंगे वो इतने स्ट्रोंग तैयार होंगे कि नेक्स्ट ईयर एक्सिल का अगर आप इसके ऊपर स्प्रे करते हो तो ये पौधे नहीं मरेंगे। क्योंकि किसान साथियों, इस पौधे के अंदर जो एक्सिल के प्रति जो सहन शक्ति है, रजिस्ट्रेशन पावर है, वो बढ़ गई है। अब इसका जो रिजल्ट है वो कम आने शुरू हो जाएंगे। किसान साथी, इस कड़ी में हमारे कुछ किसान साथी हैं, उनके प्रश्न आते हैं कि सर हम इसके एक्सिल के साथ कौन-कौन से जो अन्य खरपतवार नाशक हैं जिसके अंदर आपका leader है, topik है, मेट्री है, Algrip है, या फिर 2-4 D है उसको उपयोग कर सकते हैं या नहीं कर सकते। इस कड़ी में सबसे पहले बात करते हैं leader की। तो leader के अंदर सल्फोसल्फुरान नाम का टेक्निकल पाया जाता है। साइंटिफिकली अगर बात की जाए तो एक्सिल के साथ कोई भी अन्य खरपतवार नाशक मिलाना रिकमेंडेड नहीं है, लेकिन leader का उपयोग आप इसके अंदर बिल्कुल भी नहीं कर सकते, क्योंकि कुछ किसान साथियों ने एक्सिल के साथ leader का उपयोग कर दिया था, जिसके कारण वहां पर जो गेहूं के अंदर बर्निंग की समस्या आ गई। अगर बात की जाए leader की तो आप बिल्कुल भी कतई भी किसी भी सूरत में leader और एक्सिल का स्प्रे इकट्ठा मिलाकर न करें। किसान साथियों, इसी कड़ी में उसके बाद बात आती है topik की। इसके अंदर क्लोडिनाफोप नाम का टेक्निकल पाया जाता है, इसका भी मंडूसी के ऊपर स्प्रे किया जाता है। अब बात ये उठती है क्या हम एक्सिल के साथ topik का उपयोग कर सकते हैं? तो किसान साथियों, हमने इसका उपयोग करके देखा है, निश्चित तौर पर आप एक्सिल के साथ topik का उपयोग कर सकते हैं। 400 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से आप एक्सिल उपयोग कर सकते हैं और 160 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से इसके अंदर मिलाकर आप topik उपयोग कर सकते हैं। किसान साथियों, अब प्रश्न ये उठता है कि इसके साथ साथ क्या हमें जो मैट्री आती है उसका उपयोग कर, कर सकते हैं। किसान साथियों, अगर बात की जाए मैट्री की तो मैट्री के अंदर मैट्रीब्यूजिन नाम का टेक्निकल पाया जाता है। ये टाटा कंपनी की Tata Metri के नाम से आती है और बायर की Sencore के नाम से आती है। अब कुछ हमारे किसान साथी हैं, उनका प्रश्न ये था क्या सर हमें एक्सिल के साथ Tata Metri या फिर Sencore का उपयोग कर सकते हैं? तो इसी वर्ष हमने इसका उपयोग करवा के देखा है, कुछ क्षेत्र के अंदर इसके काफ़ी शानदार रिजल्ट रहे हैं। लेकिन किसान साथियों, आपको सावधानी ये बरतनी है, आपको सिजेंटा कंपनी के एक्सिल के साथ मात्र 25 से 30 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से मैट्रीब्यूजिन, जिसको आप Tata Metri या फिर Sencore के नाम से जानते हैं, इसका उपयोग करना है। Tata Metri या फिर Sencore की जो मात्रा है आपको 25 से 30 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से लेनी है, इससे ज़्यादा नहीं लेनी, वरना आपके खेत के अंदर बर्निंग की समस्या आ सकती है। यानी कि आप निश्चित तौर पर इनका एक लिमिटेड मात्रा में मिलाकर दोनों का उपयोग कर सकते हैं। किसान साथियों, उसके बाद प्रश्न ये उठता है कि जो हमारे गेहूं है उसके अंदर जो मंडूसी है उसके साथ साथ चौड़ी पत्ती वाले खरपतवार, जिसके अंदर बेल, बथुआ, कंडाई, चुड़ाई, पालक, मेथा, जंगली जई, भांग और सरसों उग जाते हैं, उनके लिए हम एक्सिल के साथ कौन से जो चौड़ी पत्ती वाले खरपतवार नाशक है उसका उपयोग कर सकते हैं। किसान साथियों, इसके एक्सिल के साथ आप निश्चित तौर पर Algrip नाम से जो टेक्निकल आता है, फिलहाल मेरे पास ये चंबल का प्रोडक्ट है, moto के नाम से आता है, इसके अंदर मेट सल्फुरान नाम का टेक्निकल है जो सेम आपका Algrip के अंदर आता है। निश्चित तौर पर आप एक्सिल के साथ मेट सल्फुरान यानी कि जो आपका Algrip है या moto है उसका उपयोग कर सकते हैं।
एक एकड़ के अंदर 400 सौ एम एल एक्सिल और 8 ग्राम जो आपका मेटसल्फुरान है उसका उपयोग कर सकते हैं। किसान साथियों, इन दोनों के साथ आप सिजेंटा कंपनी की topik भी प्रयोग कर सकते हैं। इसके हमने डेमो लगवाए थे और यूज किया था, जिसके काफ़ी शानदार रिजल्ट रहे। गेहूं के ऊपर इनका कोई भी विपरीत प्रभाव नहीं पड़ा है। किसान साथियों, अब बात करते हैं, कुछ हमारे किसान साथी ये कहते हैं कि Algrip के जो रिजल्ट हैं वो कम आने लग गए हैं, तो क्या हम एक्सिल के साथ 2-4 D का उपयोग कर सकते हैं? किसान साथियों, अगर बात कीजिए 2-4 D की, तो 2-4 D एमीन साल्ट अट्ठावन परसेंट एस एल के अंदर आता है। इसका उपयोग साइंटिफिकली एक्सिल के साथ रिकमेंडेड नहीं है, लेकिन बार बार उपयोग करने के बाद, ट्रायल लगाने के बाद और खेत में प्रयोग करने के बाद हम इस नतीजे पर पहुंचे हैं कि आप एक्सिल के साथ 2-4 D का उपयोग कर सकते हैं। कुछ क्षेत्रों में जहां पर जो चौड़ी पत्ती वाले खरपतवार हैं उनकी बहुत कम संख्या है, वहां पर आप 400 एम एल एक्सिल और 200 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से आप 2-4 D 58% का उपयोग कर सकते हैं। लेकिन जहां पर चौड़ी पत्ती वाले जो खरपतवार है उनकी समस्या बहुत ज़्यादा है, तो वहां पर आप 400 एम एल एक्सिल और 400 एम एल 2-4 D 58% का उपयोग निश्चित तौर पर कर सकते हैं। पिछले 15 दिन पहले हमने इसका उपयोग लगभग 10-15 एकड़ के अंदर करवाया था, जिसके काफ़ी शानदार रिजल्ट रहे। कोई भी किसी प्रकार की कोई बर्निंग की समस्या नहीं आई। किसान साथियों, इसके साथ साथ आप topik का उपयोग भी कर सकते हैं, यानी कि एक्सियल, topik और 2-4 D तीनों आप मिलाकर भी उपयोग कर सकते हैं। इसके अंदर जो आपकी डोज रहेगी प्रति एकड़ के हिसाब से 400 एम एल एक्सियल, 160 ग्राम topik, और अगर तो आपके खेत के अंदर खरपतवार जो चौड़ी पत्ती वाले वे कम है तो 200 एम एल 2-4 D, अगर ज़्यादा है तो 400 एम एल 2-4 D का उपयोग आप निश्चित तौर पर कर सकते हैं। किसान साथियों, जब भी आप एक्सिल का उपयोग कर सकते हैं, ये जो अन्य जो खरपतवार नाशक है आप जिस रेशो में हमने आपको बताया उसी रेशो में अगर आप मिलाकर करते हो तो निश्चित तौर पर आप जो अपनी गेहूं की फसल है उसको खरपतवार से बचा सकते हो और एक अच्छा खासा उत्पादन ले सकते हो। किसान साथियों, आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। फिर भी इस वीडियो से संबंधित आपके मन में कोई क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं या मेल कर सकते हैं। आने वाली वीडियो में आपको खेतीबाड़ी से संबंधित, गार्डनिंग से संबंधित और पशुपालन से संबंधित नई नई जानकारी देते रहेंगे। तब तक बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारे चैनल पर। धन्यवाद। जय हिंद।